अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़े की mutton korma की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और ये बहुत ही ज़्यादा मज़े की बनते हैं। चलिए रेसिपी करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हम प्याज को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो अदद मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे। प्याज को स्लाइस करके ऑयल में अच्छी तरह से आपने फ्राई करना है जब तक कि इनकी कलर गोल्डन नहीं हो जाती। तो कुछ पाँच से सात मिनट में ये फ्राई हो चुकी है। इसके बाद आप इसे निकाल लें और इसे आपने ग्राइंड कर लेना है। अब एक प्रेशर कुकर में शामिल करेंगे ऑयल और इसके बाद इसमें डाल देंगे तीन छोटी इलायची, चार लौंग, सात से आठ काली मिर्च और दो है तेज़ पत्ता। इनको थोड़ा सा हमने फ्राई करना है और इसके बाद इसमें शामिल कर देंगे मटन। और ये तकरीबन यहाँ पे 500 ग्राम्स मटन है और इसे डाल के हमने अच्छी तरह से भून लेना है जब तक कि मटन का कलर वाइट नहीं हो जाता। तो आपने मीडियम फ्लेम में इसे भून लेना है। और इसके बाद इसमें शामिल करेंगे हम टू टीस्पून अदरक लहसुन की पेस्ट और इसके साथ भी अच्छे से आप भून लें। फ्लेम को यहाँ पे मैंने हाई कर दिया था और अच्छी तरह से इसे भून लिया है। और इसी के साथ इसमें हम शामिल करेंगे कुछ पाउडर्ड मसाले, टू टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, वन टीस्पून सॉल्ट, टू टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर और टू टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। रेड चिली आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें, कम ज़्यादा कर सकते हैं। और मसाले के साथ भी तीन से चार मिनट हमने अच्छी तरह से इसे भून लेना है। फ्लेम आपने यहाँ पे हाई में रखनी है। तो अच्छी तरह से मैंने यहाँ पे इसे भून लिया है और इसके बाद इसमें हम शामिल कर देंगे दही, तकरीबन हाफ कप। और दही डालकर भी आप भून लें इसे। जिस टाइम पे दही आप डालें उस टाइम फ्लेम आपने हाई कर देनी है और इसे भी अच्छी तरह से भून लिया है मैंने। और इसी के साथ मैंने इसमें दो कप पानी डाला था। पानी डालने के बाद आपने प्रेशर कुकर के लिड लगा देनी है और हाई फ्लेम में इसे आपने एक विसल देना है। उसके बाद फ्लेम को आपने मीडियम टू लो कर देना है और मीडियम फ्लेम में आपने इसमें तीन से चार विसल आने देना है या फिर जब तक मटन अच्छी तरह से गल ना जाए। यहाँ पे मैंने कुछ साबुत मसाले लिए हैं। सात से आठ है छोटी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, फोर्टीन टू फिफ्टीन काली मिर्च, चार लौंग, थोड़ा सा जावित्री और जायफल लेंगे। इन सब का आपने फ़ाइन पाउडर तैयार कर लेना है। इतनी देर में मटन अच्छी तरह से कुक हो चुकी थी और पानी देखिए रिड्यूस हो चुकी है। और अब इसमें हम डाल देंगे प्याज की पेस्ट जो हमने बना के तैयार की थी। साथ ही डाल देंगे मसाले और मीडियम फ्लेम में ही इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे मसालों के साथ ताकि इनकी फ्लेवर बहुत ही अच्छी आए।
अब इसमें हम डाल देंगे आठ से दस काजू की पेस्ट। तो काजू को आप पानी के साथ ग्राइंड कर लें तो इस तरह की एक पेस्ट आ जाएगी। और इसी के साथ इसमें थ्री फोर्थ कप पानी डाल देंगे। और पानी के साथ आपने अच्छी तरह से मिक्स करना है। और इसमें हमने पानी ज़्यादा शामिल नहीं करनी है क्योंकि कोरमे की ग्रेवी थोड़ी सी थिक होती है। और दोबारा से इसे हमने अच्छी तरह से भून लेना है। और वन टीस्पून इसमें केवड़ा एसेंस डाल दी या फिर केवड़ा वाटर। और अच्छी तरह से इसे मिक्स करें। इसके बाद हम इसकी लिड लगा देंगे। और इसे मैंने इस तरह से लिड से कवर कर दिया था। और फ्लेम को आपने यहाँ पे लो कर देनी है। और इसे हम तीन से चार मिनट के बाद चेक कर लेंगे। और इस तरह से हमारी बहुत ही बेहतरीन और मज़े की mutton korma रेडी है। बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होती हैं और बहुत ईजीली बनती हैं। और यह रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगी। तो रेसिपी को आपने ज़रूर से ट्राई करनी है और मुझसे अपनी फ़ीडबैक भी लाजमी शेयर करें। तो रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यूट्यूब चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।